ओम शांति। आज 25 मई 2022 है। आज के Slogan में हमारे मुख्य फाउंडेशन ब्राह्मण जीवन का जो पवित्रता है उसके बारे में बताया है। तो आइए सुनते हैं आज का Slogan. पवित्रता ही ब्राह्मण जीवन का मुख्य फाउंडेशन है। धरत परिए धर्म न छोड़िए। पवित्रता ही हम ब्राह्मण जीवन का धर्म है और धर्म ही जीवन का फाउंडेशन है। पवित्रता की धारणा बहुत महीन है, क्योंकि पवित्रता के आधार पर ही कर्म की गति और कर्म की जो महीनता है वो आधारित है। तो इसीलिए कहा जाता है पवित्रता जीवन का धर्म है, वही धारणा है, वही फाउंडेशन है। तो पवित्रता का अर्थ सिर्फ ब्रह्मचारी रहना या निर्मोही रहना मात्र नहीं है, परंतु पवित्रता हमारा श्रृंगार है। जिस तरह से श्रृंगार स्पष्ट रूप से चेहरे से नज़र आता है, नैनों से नज़र आता है, मुख से नज़र आता है, तो उसी प्रकार से हर समय हमारे चेहरे से, दृष्टि से, मुख से, हाथों से, पाँव से पवित्रता प्रत्यक्ष रूप से अनुभव करे, नज़र आए। इसी को ही पवित्रता की धारणा कहा जाता है। तो पवित्रता की धारणा जिसको आज कहा हमारा धर्म है, हमारा फाउंडेशन है, ये सदा अमिट रहे, अटूट रहे, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? क्योंकि जिस तरह कर्मों की गति बहुत गुह्य है, उसी तरह से जो पवित्रता की गति है वो भी बहुत महीन है, बहुत गुह्य है। बहुत सूक्ष्म रूप से हमें चेक करना होता है, कोई भी अंश मात्र का अपवित्रता हमारे मन में न रह जाए। इसके लिए हमें क्या करना होगा, अटेंशन किस रूप से रखना होगा? तो इसके लिए बाबा ने कहा हुआ है कि अपने आप के साथ हमें सत्य रहना होगा, अपने आप के साथ और बाप के साथ सच्चाई सफाई के साथ साथ ईमानदारी और वफादार रहना होगा, क्योंकि पवित्रता का आधार सत्यता है और ईमानदारी है। ये दोनों ही गुण बहुत बड़े और स्पष्ट आईने के समान हैं, जो हमारे अंदर बहुत सूक्ष्म रूप से, रॉयल रूप से जो अपवित्रता आत्मा के अंदर समाई हुई भी होती है, अंश मात्र भी, ये अपवित्रता का अंश व रॉयल रूप भी, ये जब दोनों गुण आईने के रूप में होते हैं तो बड़े स्पष्ट रूप से, बड़े-बड़े रूप से हमारे सामने ला करके रख देता है।
तो जब हम ईमानदार होते हैं, सच्चे होते हैं अपने आप के साथ, बाप के साथ, तो अपवित्रता का अंश मात्र भी आत्मा के अंदर रह नहीं पाते, टिक नहीं पाते। और यही चीज़ हमारे धर्म को अर्थात पवित्रता को स्थायी रूप से जमा करके रख देते हैं। तो इसीलिए हम अपने अंदर सबसे पहले जो पवित्रता का फाउंडेशन है, सत्यता और ईमानदारी, इसको हम कायम बना करके रखें ताकि जो पवित्रता की धारणा है वो सदा अडिग रहे, अचल रहे, अडोल रहे। ओम शांति।